नमस्कार दोस्तों, welcome to sports engineer. दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इसके अंदर हम basketball से रिलेटेड उसकी history, rules, measurement, skill, tournament से लेकर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देखने वाले हैं। ये वीडियो देखने के बाद आपको basketball game में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन इस वीडियो में basketball से रिलेटेड आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। अब देखिए, इस वीडियो में हम क्या-क्या देखेंगे। सबसे पहले तो हम गेम के बारे में देखेंगे, ये गेम कैसा होता है। उसके बाद में History देखेंगे उसकी, इंटरनेशनल लेवल पे क्या History थी और इंडिया में ये गेम किस तरीके से आया। उसके बाद में हम basketball के Measurements देखेंगे, इसमें कौन-कौन से इक्विपमेंट काम में आते हैं उनको भी हम देखने वाले हैं। गेम के हम रूल देखेंगे अच्छे तरीके से, जिनसे रिलेटेड हमें एग्जाम में भी क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। फिर कुछ Skills होती हैं basketball में, जो बेसिक Skills हैं उनको भी हम देखेंगे। नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर basketball को कौन चलाता है, कौन सी गवर्निंग बॉडीज़ हैं, कौन सी ऐसी संस्थाएं हैं जो basketball के नियम बनाती हैं या फिर उनको देखती हैं। इसके बाद में मेजर टूर्नामेंट्स कौन-कौन से होते हैं, basketball के अंदर बहुत सारे टूर्नामेंट्स हैं, उनको भी हम देखने वाले हैं। इसके बाद ओलंपिक्स, एशियन गेम्स और कॉमनवेल्थ गेम्स, इन गेम्स में basketball की अभी तक की क्या प्रेजेंटेशन रही है इसको भी हम देखेंगे। फेमस प्लेयर हम देखेंगे इंटरनेशनल लेवल और इंडिया के। इसके बाद में basketball से संबंधित हम अवार्ड्स देखने वाले हैं, ऐसे कौन से प्लेयर रहे हैं जिनको basketball में अवार्ड मिला है। इसके बाद में टर्मिनोलॉजी, अलग-अलग टर्म्स होते हैं basketball में, क्योंकि कई बार हमें एग्जाम में पूछ लेते हैं कि रिबाउंड कौन से गेम से संबंधित है, तो हमें चार ऑप्शंस दिए हुए मिलेंगे। ऐसे बहुत सारे टर्म्स हैं, इंपॉर्टेंट टर्म्स को इस वीडियो में डिस्कस किया गया है। तो देखिए इस तरीके से टोटल ये बारह कंटेंट है, इससे हम पूरे basketball game को कवर करने वाले हैं। चलिए फटाफट से हम वीडियो को शुरू करेंगे। पहला पॉइंट देखेंगे हम, नॉलेज ऑफ द गेम। तो देखिए basketball game क्या है, कोर्ट पर पांच खिलाड़ियों को दो टीमों के बीच खेला जाने वाला ये एक टीम गेम है। कोर्ट पर कितने प्लेयर खेलते हैं? पांच प्लेयर खेलते हैं। इस खेल में बहुत अधिक मात्रा में कैलोरी खर्च होती है, बहुत ही फास्ट गेम होता है, इसलिए इस गेम को खेलने के लिए हमें हाई अमाउंट की एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। यह हड्डी और मसल्स की ताकत बनाने और इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने में भी मदद करता है। यह खेल युवा खिलाड़ियों में आत्म अनुशासन और एकाग्रता भी विकसित करता है। क्या करता है? सेल्फ डिसिप्लिन और कंसंट्रेशन। ये कुछ पॉइंट्स हैं, अगर आपको कोई पूछे कि basketball क्या हेल्प करता है तो आप उनको इन चार पॉइंट के माध्यम से बता सकते हो। अब हम शुरू करते हैं सबसे पहले basketball की History. तो देखिए basketball की शुरुआत हुई थी यूएसए के अंदर, अमेरिका में इसकी स्टार्टिंग हुई थी दिसंबर 1891 में डॉक्टर जेम्स नाइस्मिथ, इन्होंने इसकी स्थापना की थी। तो देखिए क्वेश्चन हमें ऐसे ही देखने को मिलते हैं कि who is the father of basketball, तो आपको सीधा वहां पर कर देना है कि जेम्स नाइस्मिथ ने basketball की शुरुआत की थी। कहां पर की थी? यूएसए में, दिसंबर 1891 में। ये देखिए, यह है जेम्स नाइस्मिथ। ये एक टोकरी थी, इस तरीके से इस गेम को पहले शुरू किया गया था। ये इनके हाथ में एक फुटबॉल है, तो फुटबॉल को पहले अंदर डालना पड़ता था, फिर वापस इसको बाहर निकालते थे। स्टार्टिंग में इस गेम को इस तरीके से ही खेला जाता था। तो ये basketball की शुरुआत थी, ये जेम्स नाइस्मिथ है और इस तरीके से ये पूरा अरेंजमेंट होता था।
डॉक्टर जेम्स नाइस्मिथ ने international young men's Christian association training school में ये फिजिकल एजुकेटर थे, ये शारीरिक शिक्षक थे, जिसे अब स्प्रिंगफील्ड मैसाचुसेट्स में Springfield college of physical education के रूप में जाना जाता है। देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हमें देखने को बहुत ज़्यादा मिलता है कि जेम्स नाइस्मिथ ने basketball की शुरुआत कहाँ पर की थी? तो उन्होंने की थी वाईएमसीए के अंदर, young men's Christian association training school, वहाँ पर ये physical education teacher थे। अब इसका नाम क्या हो गया ये भी हमें पता होना चाहिए, तो वो रहा ये। इसके बाद देखिए उन्होंने क्या किया था, अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनको बिजी रखने के लिए और उनके जो फिटनेस गोल है उनको हाई करने के लिए एक इंडोर गेम की शुरुआत की थी। इसमें क्या था, बहुत सारे लोगों से इन्होंने सजेशन लिए, उसके बाद में ये फाइनली basketball को लॉन्च कर पाए। इसमें टोकरियाँ ली इन्होंने और सॉकर बॉल ली, मतलब एक फुटबॉल ली और ये आपको टोकरी दिखाई दे रही है, इस तरीके से टोकरी लेकर इन्होंने इस गेम को शुरू किया। जिम का जो हॉल होता है उसके ऊपर उन्होंने 10 फीट की ऊंचाई पर बालकनी पर रेलिंग पर टोकरियों को लटका दिया। और उस टाइम पर मेन पर्पस क्या था, ये जो बास्केट है उसके अंदर उस फुटबॉल को डालना था। ये इस तरीके की बास्केट आपको दिखाई दे रही है, इसके अंदर फुटबॉल को डालना था। शुरुआत इस गेम की इस तरीके से ही हुई थी। पहला basketball खेल शारीरिक शिक्षा के छात्रों के बीच 21 दिसंबर अठारह सौ इक्यानवे, 21 दिसंबर 1891 में Springfield secretarial training class of college of physical education के अंदर खेला गया था। इसमें 9 खिलाड़ी होते थे उस टाइम के अंदर। ये पूरी डिटेल है इसकी। पहला गेम कब खेला गया? 21 दिसंबर अठारह सौ इक्यानवे। अब देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। basketball को 1904 में सेंट लुइस, मिसोरी, संयुक्त राज्य अमेरिका थर्ड ओलंपिक खेलों में डेमोन्स्ट्रेट किया गया था। देखिए 1904 का जो ओलंपिक था सेंट लुइस में, उसके अंदर basketball को एक डेमोन्स्ट्रेट गेम के रूप में प्रेजेंट किया गया था। ये ऐसा भी एक गेम है जो कि इस तरीके से खेला जाता है। देखिए कोई भी गेम अगर ओलंपिक में शामिल किया जाता है तो उसको बहुत बार डेमोन्स्ट्रेट करना पड़ता है ओलंपिक कमेटी के सामने, या फिर जहाँ पर ओलंपिक्स होते हैं वहाँ पर उस गेम को दिखाना पड़ता है। तो ऐसे ही जो थर्ड ओलंपिक था 1904 का, उसके अंदर पहली बार इसको डेमोन्स्ट्रेट किया गया था। ये पॉइंट भी आपको ध्यान में होना चाहिए। 1915 के अंदर basketball जो गेम है उसके नियम को एक स्टैंडर्ड रूप दिया गया कि हम इस तरीके से इस गेम को खेलने वाले हैं। ये कब हुआ था? 1915 में। ये ईयर भी आपको ध्यान में रखनी है। 1924 का जो पेरिस ओलंपिक था उसके बाद में 1928 और फिर 1932, इसमें प्रदर्शन मैच के रूप में इसको शामिल किया गया था। मतलब आपको बस देखना है ये गेम किस तरीके से होता है। कंपटीशन के लिए उस टाइम पे भी इस गेम को शुरू नहीं किया गया था। 24, 28 और 32 का जो ओलंपिक था, इन तीन ओलंपिक्स में इस गेम को ओनली दिखाने के लिए खेला गया था कि ऐसा एक basketball का गेम है जिसको खेलना है। क्योंकि जब बहुत सारे देश ओलंपिक में शामिल होते हैं और उस गेम को देखते हैं तो धीरे धीरे उस गेम को सीखते हुए वो अपने देश में भी जाकर खेलते हैं। और थोड़े टाइम बाद जब बहुत सारे देश उस गेम को खेलना शुरू कर देते हैं तो वो गेम फिर बड़े बड़े कॉम्पिटिशन्स हैं उनमें इंक्लूड कर लिया जाता है। ये एक तरीका होता है किसी गेम को शुरू करने का। इंटरनेशनल basketball जो फेडरेशन है उसकी स्थापना 1932 जेनेवा के अंदर हुई थी।
ये आपको ध्यान में रखना है। एफ आई बी ए इसकी शॉर्ट फॉर्म है, F I B A. F I B A इसलिए है क्योंकि फ्रेंच में इसका नाम है federation international de basketball association. 1932 में इसकी स्थापना हुई थी जिनेवा के अंदर। पुरुषों के लिए basketball आधिकारिक तौर पर 1936 के बर्लिन ओलंपिक में शामिल किया गया था। सबसे पहले अगर आपको पूछें कि ओलंपिक में basketball को कब शामिल किया गया, तो वो किया गया था 1936 के बर्लिन ओलंपिक में। 1936 बर्लिन ओलंपिक में पहली बार basketball एक कंपटीशन गेम के रूप में शामिल हुआ। 21 टीमों ने भाग लिया था और अमेरिका ने इसने गोल्ड मेडल जीता। महिलाओं का जो basketball है उसको 1976 के जो मॉन्ट्रियल ओलंपिक थे उसके अंदर जोड़ा गया था। तो अभी हमने बहुत सारे पॉइंट्स देख लिए 1976 में महिलाओं के लिए और 1936 में पुरुषों के लिए basketball को ओलंपिक में शामिल किया गया था। अब देख लेते हैं basketball की History इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इंडिया में देखिए 20वीं जो सेंचुरी थी, ट्वेंटी सेंचुरी के अंदर अमेरिकी मिशनरियों द्वारा भारत में basketball की शुरुआत कर दी गई थी। अमेरिका के कुछ लोग आए थे, उन्होंने basketball को खेलना शुरू कर दिया था first decade of twenty century. और यह माना गया था कि 1905 में एच पीटरसन और जे एन गोज इनके द्वारा वाई एम सी ए जो कलकत्ता थी वहाँ पर basketball खेल की शुरुआत की गई थी। तो अगर एकदम डीप में अगर आपको पूछें कि इंडिया के अंदर basketball खेल की शुरुआत कब की गई थी और ऑप्शन में आपको 1905 दिखाई दे तो वहाँ पर आप इसको करेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए इस खेल को शुरू करने और लोकप्रिय बनाने का श्रेय 1920 में Y M C college of physical education Madras को जाता है। अब देखिए 1905 में शुरू तो हो चुका था, लेकिन इस गेम को फेमस भी करना है, लोगों तक इस गेम को पहुंचाना है। तो जो पहुंचाने का काम है, इस गेम को लोगों तक बताने का जो काम है, वो किया था Y M C college of physical education Madras ने 1920 के अंदर। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहली जो राष्ट्रीय basketball चैंपियनशिप थी, फर्स्ट नेशनल basketball चैंपियनशिप, वो 1934 दिल्ली के अंदर हुई थी और इंडियन ओलंपिक जो एसोसिएशन है उसने इसका आयोजन कराया। बाद में देखिए 1950 के अंदर मुंबई में basketball federation of India BFI का गठन हो गया था और बीएफआई के गठन के बाद पहली राष्ट्रीय basketball चैंपियनशिप उन्नीस सौ इक्यावन में लुधियाना पंजाब में आयोजित की गई थी। तो देखिए यहाँ पर दो तीन पॉइंट्स हैं इंडिया की जो basketball History है उससे संबंधित। 1934 में first national basketball championship start हो गई थी और 1950 के अंदर बीएफआई की स्थापना, basketball फेडरेशन ऑफ इंडिया। और 1951 के अंदर क्या हुआ था, पहली नेशनल basketball चैंपियनशिप की स्थापना हुई थी लुधियाना पंजाब के अंदर। उन्नीस सौ इक्यावन में नई दिल्ली में आयोजित पहले एशियाई खेलों में basketball को शामिल किया गया था। आपको पता है पहला जो एशियन गेम्स था वो हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली के अंदर, उसके अंदर भी basketball को शामिल कर लिया गया था। तो ये पूरी History थी इंडिया के बारे में।
basketball किस तरीके से आई और किस तरीके से बीएफआई का गठन हुआ और कैसे कैसे हमने कॉम्पिटिशन को स्टार्ट किया। अब देखते हैं Measurements के बारे में। तो देखिए, इस तरीके से basketball का कोर्ट दिखाई देता है, ऐसा basketball का कोर्ट होता है। अब इसको बहुत अच्छे तरीके से हम समझने वाले हैं, तो आप अभी वीडियो को ध्यान से देखिए। ये जो basketball का कोर्ट है, हम इसको अब साथ साथ ड्रॉ करने वाले हैं। तो देखिए, जब हम basketball कोर्ट को साथ साथ में ड्रॉ करेंगे तो आपके दिमाग में वो अच्छे तरीके से बैठ जाएगा। चलिए देखते हैं किस तरीके से basketball कोर्ट को ड्रॉ करते हैं और इसके बाद में आपके लिए ये याद करना भी बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। तो देखिए, सबसे पहले इसकी लेंथ की बात करते हैं। तो basketball कोर्ट की जो लेंथ है वो होती है 28 मीटर की। 28 मीटर इसकी लेंथ होती है। और जो लाइन होती है उसको बोलते हैं हम साइड लाइन। साइड लाइन के बाद में जब उसकी विड्थ की बात करते हैं, चौड़ाई होती है 15 मीटर और उसको बोलते हैं हम एंड लाइन। तो इससे हमें क्या पता लग गया कि basketball की जो लंबाई और चौड़ाई है वो होती है 28 बाई 15। 28 मीटर ये लंबा होता है और 15 मीटर चौड़ा होता है। ये पूरा basketball game के बारे में लंबाई चौड़ाई का Measurement आ गया। अब इसके बाद में आगे देखिए, ये है इसकी सेंटर लाइन, इसको हम बोलते हैं सेंटर लाइन। साइड लाइन हो गई, एंड लाइन हो गई और अब है सेंटर लाइन। सेंटर लाइन के बीचों बीच एक सर्कल होता है, वो सर्कल कितने का होता है? 3.6 मीटर का। सर्कल के बाद में हम देखने वाले हैं ये जो लाइन आपको दिखाई दी है, ये देखिए ये वाली लाइन, इन लाइंस को बोलते हैं थ्रो इन लाइन। जब गेम रुक जाता है या फिर बॉल बाहर चली जाती है तो यहाँ से बॉल को फेंका जाता है, तो इन लाइंस को बोलते हैं थ्रो इन लाइन। इनके अगर डायमेंशन की बात करें तो ये 15 सेंटीमीटर लंबी होती है और एंड लाइन से अगर इसकी दूरी की बात करें तो वो होती है 8.325 मीटर। ये जो थ्रो इन लाइन है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी 8.35 मीटर है। ये दोनों साइड में सेम ही होती है, जैसा कि आपको पता ही है। अब इसके बाद में देखते हैं हमारी जो रिंग होती है वहाँ पर किस तरीके से डायमेंशन दी होती है। तो देखिए, जो हमारी basketball की रिंग होती है वो एंड लाइन से 1.575 मीटर दूरी पर होती है। अब देखिए, ये जो basketball रिंग है इसके चारों तरफ एक आर्क होता है, छोटा वाला आर्क होता है। उसके अगर हम रेडियस की बात करें तो वो होती है 1.25 रेडियस। 1.25 रेडियस का यहाँ से लेकर यहाँ तक इस तरीके से हम इसको बनाते हैं। ये हो गया छोटा वाला आर्क। और आपको ये जो गोल गोल दिखाई दे रहा है ये क्या है? बास्केट रिंग है। इसके अंदर हम बास्केट करते हैं, basketball को हम थ्रो करते हैं। इसके बाद देखिए, आपने basketball कोर्ट को देखा होगा तो उसको कवरिंग करके एक बॉक्स सा बना हुआ होता है। ये जो बॉक्स है ये होता है रिस्ट्रिक्टेड एरिया, यहाँ पर आप बिना बॉल के अंदर नहीं जा सकते। इसके बाद में दो सेमी सर्कल होते हैं पूरे कोर्ट के अंदर। ये जो सेमी सर्कल है इनके अगर डायमेंशन की बात करें तो ये होते हैं 1.80 मीटर के। बीच वाला जो सेंटर में सर्कल है वो होता है 3.6 और इसके आधे आधे ये दोनों होते हैं। 3.6 का ये है, 1.8 का ये और 1.8 का ये। बहुत ही सिंपल तरीके से इसको हम समझ रहे हैं क्योंकि साथ साथ जब हम बनाएंगे तो हमें basketball का कोर्ट अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। इसके बाद देखिए, एक बड़ा वाला आर्क होता है, उसके लिए जो लाइंस हैं इनकी जो डिस्टेंस है वो होती है 0.9 मीटर।
ये हमारी जो साइड लाइन है इससे यहाँ तक की दूरी है पॉइंट नाइन मीटर। अब देखिए इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक का एक बड़ा वाला आर्क होता है, तो वो आर्क हम ड्रॉ कर देते हैं। ये आर्क ड्रॉ हो गया। अब इसकी डायमेंशन में कुछ ना कुछ होती होगी, तो वो डायमेंशन हम यहाँ से लेंगे, इस सेंटर पॉइंट से लेंगे, क्योंकि जो छोटा वाला जो आर्क था उसको भी हमने 1.25 मीटर रेडियस से बनाया था। तो इसकी जो रेडियस है वो कितनी होती है, 6.75 मीटर। ये इसकी रेडियस है। 1.25 मीटर का छोटा वाला आर्क, 6.75 मीटर का बड़ा वाला आर्क, ये हमने आर्क बना दिए। तो अभी तक हमने बहुत ही सिंपल तरीके से इसको समझा है। सबसे पहले इसकी लेंथ और विड्थ हमने बना दी, जिसको हम साइड लाइन और एंड लाइन बोलते हैं। इसके बाद में सेंटर लाइन, सेंटर सर्कल, और उसके बाद में basketball रिंग है, उसके आसपास का जो भी एरिया था उसको हमने अच्छे तरीके से समझ लिया। अब देखिए इसके बाद में क्या आता है, ये टू पॉइंट्स गोल एरिया होता है। ये जो बड़ा वाला आर्क है, ये जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है इस साइड में, ये रहा एरिया, ये एरिया है, इसको बोलते हैं टू पॉइंट्स गोल एरिया। मतलब इस एरिया के अंदर अगर हमारे पास बॉल है और उसको हम बास्केट कर देते हैं, हम उसको बास्केट के अंदर डाल देते हैं, तो हमें दो पॉइंट मिलेंगे। अब ये तो बात होगी दो पॉइंट की। अब हम तीन पॉइंट का देख लेते हैं। तो तीन पॉइंट का जो हमारा एरिया है वो ये होता है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का। मतलब ये जो पूरा एरिया है आर्क के बाहर, दोनों बड़े वाले आर्क के जो बीच का एरिया है वो थ्री पॉइंट्स गोल एरिया होता है। मतलब इस एरिया के अंदर खड़े होकर जब हम बॉल को थ्रो करके बास्केट कर देते हैं या फिर गोल कर देते हैं तो हमें तीन पॉइंट मिलेंगे। ये हमारा टू पॉइंट्स का गोल एरिया, ये थ्री पॉइंट्स का गोल एरिया, ये है रिस्ट्रिक्टेड एरिया, ये बास्केट रिंग। इतना हमने समझ लिया। अब इसके बाद में देखिए यह है टीम बेंच एरिया। यहाँ पर एक टीम बैठती है और यहाँ पर बैठती है दूसरी टीम। ये दोनों टीम का बेंच एरिया हो गया। अब इनकी भी एक डायमेंशन होती है, तो वो कितनी है, सेंटर लाइन से पाँच पाँच मीटर की दूरी पर ये दोनों एरिया होते हैं। पाँच मीटर सेंटर लाइन से पाँच मीटर लेफ्ट में और पाँच मीटर राइट में टीम बेंच का एरिया होता है। और बीच में होती है हमारी स्कोरिंग टेबल, जहाँ पे स्कोरर बैठे होते हैं। तो ये पूरा सिंपल सा basketball का कोर्ट हमने ड्रॉ कर दिया। बहुत ही सिंपल तरीके से समझा है। अगर आपने साथ साथ इसको अच्छे तरीके से अपने दिमाग में बैठा लिया तो आप basketball का कोर्ट कभी नहीं भूलोगे। और इसी में से हमें क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। कई बार हमें क्वेश्चन देखने को मिलता है कि basketball का जो सेंटर सर्कल है उसका डायमीटर कितना होता है, और जो छोटे वाले सर्कल होते हैं उनके डायमीटर्स कितने होते हैं, थ्रोइंग लाइन है वो एंड लाइन से कितनी दूरी पर होती है। तो इनको तो हमने बहुत ही सिंपल तरीके से समझा है। आई होप इस Measurements में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट हम देखेंगे बैकबोर्ड के बारे में। बैकबोर्ड क्या होता है, आपने इस तरीके से देखा होगा basketball पे, ये बैकबोर्ड है। इसकी जो विड्थ है वो होती है 1.80 मीटर, इसकी हाइट है 1.05 मीटर। इसकी लंबाई और चौड़ाई हमने देख ली। इसके बारे में देखिए, इसकी जो हाइट है ज़मीन से, किसकी हाइट है, basketball रिंग की, ये 3.05 मीटर होती है। 3.05 मीटर का मतलब है ये 9 फीट से थोड़ा सा ज़्यादा होता है। और इसके बाद में ये 2.90 मीटर क्या होता है, बैकबोर्ड का जो नीचे वाला एरिया है, यहाँ से फ्लोर तक की जो हाइट है 2.90 मीटर। आई होप आपको समझ में आया होगा।
बैकबोर्ड एक हार्डवुड का एक ट्रांसपेरेंट मटेरियल का बना होता है, पारदर्शी ये मटेरियल होता है, आपने देखा भी होगा, इसके आर पार दिखाई देता है। नॉन रिफ्लेक्टिव होता है। नॉन रिफ्लेक्टिव का मतलब है कि सामने से हमें इसमें देखने में प्रॉब्लम नहीं होती, नहीं तो हम गेम को खेल ही नहीं पाएंगे। फ्लैट इसकी सरफेस होती है, उबड़ खाबड़ नहीं होनी चाहिए। बैकबोर्ड का निर्माण इस प्रकार किया जाना चाहिए कि अगर ये टूट भी जाए तो कांच के टुकड़े बिखर कर किसी को चोट नहीं लग जाए। अब इसके एक एक करके हम इसके मेजरमेंट देखने वाले हैं। सबसे पहले देखिए बैकबोर्ड की जो लेंथ है वो होती है 1.80 मीटर हॉरिजॉन्टली। हॉरिजॉन्टली मतलब ये इस तरीके से इतना ये चौड़ा होता है, 1.80 मीटर का होता है। बैकबोर्ड की हाइट होती है 1.05 मीटर, यहाँ पे दे रखी है, इसकी हाइट हो गई। थिकनेस की अगर बात करें तो 3 सेंटीमीटर ये मोटा होता है। अब देखिए height of lower edge of board from the floor ये 2.90 मीटर होती है। मतलब ये जो बोर्ड का जो लास्ट का पॉइंट है, यहाँ से लेकर फ्लोर तक, नीचे तक का जो एरिया है, वहाँ की हाइट होती है 2.90 मीटर। लेकिन बास्केट की अगर आपको हाइट पूछे, क्योंकि हमें बॉल को तो बास्केट के अंदर ही गोल करना है, वहाँ की जो हाइट है वो होती है 3.05 मीटर। इन दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे बास्केट लगी हुई है, ये देखिए यहाँ पे बास्केट लगी हुई है, लेकिन बैकबोर्ड जो है वो यहाँ तक नीचे तक आ रहा है। ये काली पट्टी आपको दिखाई दे रही है, बैकबोर्ड यहाँ तक आ रहा है। तो इसका मतलब बैकबोर्ड की जो फ्लोर से हाइट है, नीचे जो फर्श है वहाँ से हाइट है, बैकबोर्ड की थोड़ी सी कम होगी, लेकिन बास्केट की हाइट थोड़ी सी ज़्यादा होगी, इसलिए इन दोनों में ये इतना सा फर्क है। 2.90 बैकबोर्ड और 3.05 मीटर ऊंची बास्केट होती है। लगभग 9 फीट की हाइट पर हमें बास्केट देखने को मिलती है। अगर हम बोर्ड की लाइन की बात करें तो वो 5 सेंटीमीटर की होती है। ये वाली लाइन है, इनकी विड्थ की बात हो रही है, ये होती है 5 सेंटीमीटर की। आई होप आपको बोर्ड अच्छे से समझ में आया होगा। अगला इक्विपमेंट देखते हैं, वो है बास्केट रिंग। बास्केट रिंग एक ठोस लोहे, सॉलिड आयरन से बनी होती है और नारंगी कलर की हमें ज़्यादातर देखने को मिलती है, ऑरेंज कलर की ये होती है। ये देखिए इस तरीके से आपने देखा होगा basketball की हम रिंग की बात कर रहे हैं। रिंग का डायमीटर देख लेते हैं, एम एम में होता है 450 से चार सौ सत्तावन M M, four fifty two four fifty seven M M इसका डायमीटर होता है। वैसे ही अगर सेंटीमीटर में बात करें तो 45 टू 45.7 सेंटीमीटर होता है, और अगर मीटर में बात करें तो ये 0.450 से 0.457। वैसे तो इन तीनों में से आप एक को भी याद कर लेंगे तो एग्जाम में अगर आपसे कुछ भी पूछें तो आप कर सकते हो, लेकिन फिर भी एक आइडिया के लिए मैंने आपको बता दिया है कि अगर आपको एम में पूछें, सेंटीमीटर में पूछें और मीटर में पूछें तो कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। कई बार एम एम में पूछ लेते हैं और हमें सेंटीमीटर में पढ़ा हुआ होता है, तो कई बच्चों को समझ में नहीं आता कि एम एम को सेंटीमीटर में चेंज कैसे करेंगे। तो देखिए सिंपल सा है, अगर आपको नहीं पता है तो अभी आप देख लीजिए, एक मीटर में बात करें तो एक मीटर में होते हैं 100 सेंटीमीटर और एक मीटर में 1000 मिलीमीटर होते हैं। और अगर एक सेंटीमीटर में पूछें तो वो 10 एम mm होते हैं। जब ऐसे क्वेश्चन आपके सामने दिखें तो आप इन तीनों को ध्यान में रखिए, आपके ये क्वेश्चन कभी गलत नहीं होंगे। तो हमने रिंग का डायमीटर है वो देख लिया। इसके बाद में मेटल का जो डायमीटर है वो होता है 16 से 20 एम एम। इतना डीप में नहीं पूछते, लेकिन आजकल कुछ भरोसा नहीं है, आपको पता होना चाहिए। ये जो डायमीटर है इसका, ये कितना मोटा होता है, इसके बारे में पूछा गया है, तो वो होता है 16 से 20 एम एम का। The top edge of the ring is at a height from the playing floor, ये हमने देख लिया, ये होती है 3.05 मीटर की, ये टॉप एज है, इसकी बात हो रही है। ये एज नीचे जो फर्श है यहाँ से यहाँ तक की हाइट, ये हमने देखी थी, ये होती है 3.05 मीटर। वैसे ही अगर आपको एम एम में पूछें तो ये है 3050 एम एम, क्योंकि हमने देख लिया एक मीटर में 1000 एम एम होते हैं। तो आपको मिलीमीटर, सेंटीमीटर और मीटर में कंफ्यूज नहीं होना है, आपको कैसे भी घुमा के क्वेश्चन दें आपको वो सही कर देना है। बास्केट रिंग के बाद में हम बास्केट नेट के बारे में देखने वाले हैं। तो नेट एक सफ़ेद तार से बनी होती है जो कि रिंग से अलग होती है। रिंग से अलग होने का मतलब है ये जो नेट लगी है ये इस रिंग से अलग है, क्योंकि इसको बाद में लगाया गया है, ऐसे नहीं है कि दोनों एक साथ में लगी हुई आपको दिखाई देंगी। नेट को रिंग से जोड़ने के लिए 12 लूप्स के साथ निर्मित किया जाता है। ये ऐसे लूप्स आपको दिखाई दे रहे हैं, ये 12 होते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, इस तरीके से ये पूरे 12 लूप्स होते हैं। ऐसे क्वेश्चंस आजकल पूछते हैं। अब बास्केट नेट के बारे में थोड़ी सी जानकारी है वो देख लेते हैं। बास्केट नेट की जो लेंथ है वो 400 एम एम से 450 एम एम तक होती है। ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आपको पता होनी चाहिए। इसकी लेंथ की बात हो रही है, 400 एम एम से 450 एम एम तक इसकी लेंथ होती है। और बास्केट का जो इंडोर कोर्ट है उसकी हाइट 7 मीटर होती है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका, क्योंकि अगर आप एनबीए के जो मैच हैं वो देखोगे तो वो इंडोर में ही होते हैं। इसलिए आपको ध्यान में रखना है कि basketball का जो इंडोर कोर्ट है उसकी हाइट होती है 7 मीटर। अब देखिए बॉल के बारे में देखते हैं। बॉल स्फेरिकल होती है, गोल ये गेंद होती है, इसमें लेदर, रबर और सिंथेटिक मटेरियल से बनी होती है। इसके अंदर एक ब्लैडर भी होता है जो कि रबड़ का होता है। गेंद को हवा के दबाव में इस तरह फुलाया जाएगा कि इसे लगभग 1.80 मीटर की हाइट से अब जब हम लकड़ी के फ्लोर पर गिराएंगे तो ये 1.20 मीटर से कम नहीं और 1.4 मीटर से अधिक नहीं उछलनी चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ, देखिए ये हाइट है, ये कितनी है 1.80 मीटर। यहाँ से हमने बॉल को पकड़ लिया और बॉल को नीचे ड्रॉप कर दिया। तो देखिए ये रहा 1.40 और ये है 1.20। तो बॉल इसके बीच में कहीं पर वापस टप्पा खा के आनी चाहिए नीचे फ्लोर से। अगर ये इससे ऊपर चली गई या फिर इससे नीचे रह गई तो इसका मतलब बॉल में हवा का प्रेशर सही नहीं है।
1.20 मीटर से ये कम नहीं होनी चाहिए और 1.40 मीटर से ये ऊपर नहीं जानी चाहिए। इस तरीके से इसको समझना है। आई होप आप एयर के प्रेशर को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। इस तरीके से बॉल होती है, ये आपने बहुत बार देखा भी होगा। देखिए अलग अलग कैटेगरी वाइज बॉल की अलग अलग सरकमफेरेंस और वेट होता है। सबसे पहले अगर वुमेन्स की बात करें तो साइज होती है इसकी सिक्स सेवन टू फोर से seven three seven M M इसका सरकमफेरेंस होता है, इसकी परिधि होती है। और वेट की बात करें तो 510 से पाँच सौ सड़सठ, five one zero two five six seven gram इसका वेट होता है। मेंस कैटेगरी के अंदर सेवन नंबर की बॉल या फिर सेवन नंबर की साइज की बॉल से हम खेलते हैं। सेवन फोर नाइन से seven eight zero M M इसका सरकमफेरेंस है और फाइव सिक्स सेवन से सिक्स फिफ्टी ग्राम इसका वेट होता है। तो देखिए वेट को तो आप बहुत अच्छे तरीके से समझ सकते हो। इसका वेट होता है फाइव वन जीरो से सिक्स फिफ्टी और बीच में यहाँ पर क्या आ रहा है, वो आ रहा है फाइव सिक्स सेवन। ये तीन ही ध्यान में रखना है। फाइव वन जीरो से फाइव सिक्स सेवन होता है वुमेन्स के लिए और फाइव सिक्स सेवन से सिक्स फिफ्टी होता है मेंस के लिए। ये वेट का हो गया। इसके बाद में सरकमफेरेंस है, उसको आप ध्यान में रख लोगे। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बॉल का वेट और सरकमफेरेंस आजकल एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाने लगा है। बॉल के अगर ब्लैक सिम्स की अगर विड्थ की बात करें, वो होती है six point three five M M. ये देखिए, ये जो ब्लैक वाले हैं इनकी विड्थ की बात हो रही है, ये six point three five M M के होते हैं। इसके बाद देखिए एयर का जो प्रेशर है, इसके बारे में भी हमें पता होना चाहिए। ऐसे भी क्वेश्चन हमें देखने को मिले हैं। तो इसका प्रेशर है सेवन पॉइंट फाइव से eight point five P S I. P S I का मतलब क्या होता है? पाउंड्स पर इंच, इसकी फुल फॉर्म है। तो ये कितना होता है? सेवन पॉइंट फाइव से एट पॉइंट फाइव। ये आपको ध्यान में रखना है। ये बॉल के बारे में हमने देख लिया। अब हम देखेंगे रूल्स के बारे में। basketball के किस तरीके से रूल होते हैं, किस तरीके से इसको खेला जाता है। तो देखिए basketball के जो रूल हैं वो फीबा बनाती है, federation of international basketball association, ये हमने देख लिया था। basketball के टोटल आठ नियम होते हैं, लेकिन जब इस खेल की शुरुआत हुई थी तो इसके तेरह नियम थे, थर्टीन रूल्स थे इसके स्टार्टिंग में, जब जेम्स नाइस्मिथ ने इस गेम को बनाया था। लेकिन अब इसके आठ ही रूल रह गए हैं। ये भी हमें बहुत बार पूछा जाता है कि basketball में कितने रूल्स होते हैं, तो आपको ध्यान रखना है आठ रूल होते हैं। प्रत्येक टीम का जो पर्पज़ होता है वो बास्केट में स्कोर करना होता है और दूसरी टीम को स्कोर करने से रोकना होता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है basketball के अंदर। जिस टीम ने खेल के समय के एंड में सबसे अधिक पॉइंट लिए हैं उसको हम विजेता घोषित कर देते हैं, वो टीम हमारी विनर रह जाती है। टीम की बात कर लेते हैं, टीम के लिए क्या रूल्स। तो देखिए एक मैच में दो टीम आपस में कम्पीट करती हैं, एक दूसरे के साथ वो खेलती हैं। हर एक टीम में बारह प्लेयर्स होते हैं, उनमें एक कैप्टन होता है जो खेल कोर्ट पर अपनी टीम को रिप्रेजेंट करता है। इसके बाद में पाँच खिलाड़ी खेल के मैदान पर होते हैं, इसके बिना खेल शुरू नहीं हो सकता। मतलब कोर्ट के अंदर पाँच ही प्लेयर खेलते हैं।
सात प्लेयर बाहर होते हैं, वो एक्स्ट्रा भी हम बोल सकते हैं। तो टोटल बारह प्लेयर होते हैं basketball के अंदर, सात एक्स्ट्रा होते हैं। एक्स्ट्रा का मतलब है वो सब्सटीट्यूट होकर बार बार चेंज होते रहेंगे। इस तरीके से बारह खिलाड़ी पूरे होते हैं, लेकिन पाँच खिलाड़ी कम से कम कोर्ट के अंदर मौजूद होने चाहिए। अगर वो प्रेजेंट नहीं रहते हैं तो हमारा गेम स्टार्ट नहीं होगा। और एक टीम जितना चाहे उतने सब्सटीट्यूट का उपयोग कर सकती है, इसमें कोई लिमिट नहीं होती कि आपने दो कर लिए या फिर चार कर लिए, वो बार बार चेंज करती रह सकती है। बाहर जो हमारी टीम के सात प्लेयर बैठे होते हैं उनको हम बारी बारी से चेंज कर सकते हैं, इसकी कोई भी लिमिट नहीं है। पाँच टीम का एक सपोर्ट स्टाफ होता है जो टीम बेंच पर बैठ सकते हैं। अब ये सपोर्ट स्टाफ क्या होता है और ये कितने होते हैं ये देखिए। इसमें एक manager, doctor, physiotherapist, trainer, statistician, interpreter, ये पाँच की एक टीम होती है। और अगर टीम चाहती है तो वो असिस्टेंट कोच को भी रख सकती है। ये सारे कहाँ पर बैठते हैं? टीम बेंच का जो एरिया है वहाँ पर बैठते हैं। उसमें सात प्लेयर होते हैं और ये पाँच जो कि सपोर्ट स्टाफ होता है। सपोर्ट स्टाफ मतलब जो खेलते तो नहीं है लेकिन टीम का ध्यान रखते हैं। टीम का मैनेजर होता है उसमें, उसके अंदर टीम का ट्रेनर होता है जो टीम के प्लेयर्स को खेलने के लिए मदद करते हैं, अलग-अलग तरीके से वो हेल्प करते हैं, उनका ध्यान रखते हैं, उसी को बोलते हैं हम सपोर्ट स्टाफ। तो टीम के बारे में हमने अच्छे तरीके से समझ लिया। अब इसके बाद में देख लेंगे हम यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म का देखिए क्या नियम होता है। टीम के सदस्यों की ऑल इन वंस यूनिफॉर्म होती है, मतलब सभी प्लेयर एक जैसी ही यूनिफॉर्म पहनेंगे, अलग-अलग कलर का वो शॉर्ट्स नहीं पहनेंगे, अलग-अलग कलर की वो टी शर्ट नहीं पहन सकते। पूरी टीम की एक ही ड्रेस होगी। आगे और पीछे एक ही प्रमुख रंग की जर्सी, आगे और पीछे जो उनकी जर्सी होती है वो सेम ही कलर की होनी चाहिए और दोनों साइड में नंबर लिखे होने चाहिए। आपने basketball का गेम देखा होगा तो उसमें क्या होता है, प्लेयर्स की जो जर्सी होती है उसके दोनों साइड में नंबर हमें देखने को मिलते हैं। आगे की तरफ कम से कम 10 सेंटीमीटर ऊंचा होता है, पीछे की तरफ 20 सेंटीमीटर ऊंचा और उसकी जो विड्थ है वो 2 सेंटीमीटर होनी चाहिए। इसका मतलब जो नंबर्स हैं उनकी भी हमें डायमेंशन दे रखी है। फ्रंट से वो 10 सेंटीमीटर हाई होनी चाहिए। अगर बैक की बात करें, पीठ के पीछे वो 20 सेंटीमीटर ऊंचे होने चाहिए और 2 सेंटीमीटर इनकी विड्थ होनी चाहिए। ये पूरा इनका डायमेंशन है। सभी खिलाड़ियों को अपनी जर्सी को अपने खेल वाले शॉर्ट्स में दबाना होता है, टक इन करना होता है। इसका मतलब ये हो गया कि आपने मान लो नीचे शॉर्ट्स पहन रखे हैं और टी शर्ट ये बाहर निकल रही है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं चलेगा। आपकी टी शर्ट आपके शॉर्ट्स के अंदर दबी हुई होनी चाहिए, आपकी प्रॉपर टक इन ड्रेस होनी चाहिए। शॉर्ट्स के सामने और पीछे एक ही प्रमुख रंग के और घुटने के ऊपर समाप्त होते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि जर्सी के समान रंग के हों। देखिए आपके शॉर्ट्स के लिए भी नियम होते हैं। आप जो शॉर्ट्स पहन रहे हो वो घुटने से नीचे नहीं होने चाहिए, घुटने के ऊपर ही वो कंप्लीट हो जाने चाहिए। लेकिन इसमें एक नियम और है, आपकी जो जर्सी का कलर है, जर्सी का कलर है और शॉर्ट्स का कलर है, वो सेम होना चाहिए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। वो कलर दोनों का अलग अलग हो सकता है, लेकिन पूरी टीम का वैसा ही होना चाहिए फिर। लेकिन उसमें ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक प्लेयर तो रेड कलर की ड्रेस पहन के आ गया और बाकी जो टीम के मेंबर्स हैं वो अलग ड्रेस पहन के आ गए, ऐसा नहीं होना चाहिए। सभी की ड्रेस सेम होनी चाहिए, लेकिन जर्सी और शॉर्ट्स का कलर अलग अलग हो सकता है। अलग अलग का मतलब है अगर एक खिलाड़ी का अलग अलग है, जैसे कि एग्जाम्पल से बात करें, ऊपर उन्होंने ब्लैक कलर की जर्सी पहन रखी है और नीचे वाइट कलर का उन्होंने शॉर्ट्स पहन रखा है। ऐसी यूनिफॉर्म होती नहीं है, लेकिन एग्जाम्पल के लिए हम देख रहे हैं। तो ब्लैक कलर का यहाँ पे जर्सी है और वाइट कलर के शॉर्ट्स हैं, तो पूरी टीम के इसी तरीके से होने चाहिए। ये मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। जर्सी और शॉर्ट्स का कलर दोनों सेम नहीं हो तो भी चलेगा, लेकिन पूरी टीम का फिर वैसा ही होना चाहिए। टीम के सभी खिलाड़ियों के लिए एक ही प्रमुख रंग के सॉक्स होने चाहिए। सॉक्स का कलर भी सेम होना चाहिए, वो भी आप अलग अलग नहीं पहन सकते। टीम की जो जर्सी है वो लाइट डार्क के कम से कम दो सेट आपके पास होने चाहिए, एक लाइट और एक डार्क। आपके पास कितने सेट होने चाहिए? दो। ये स्टैंडर्ड रूल है फीबा के, जो इंटरनेशनल लेवल के टूर्नामेंट्स होते हैं उनमें इन रूल्स को फॉलो किया जाता है। चेस्ट नंबर है वो जीरो टू नाइन्टी नाइन तक होने चाहिए, मतलब आपके जो चेस्ट के नंबर हैं वो डबल जीरो से लेकर नाइन नाइन हो सकते हैं, तीन डिजिट में नंबर नहीं जाने चाहिए, जीरो जीरो भी हो सकता है, ये आपको ध्यान में रखना है। कई जगह आपको लिखा हुआ मिलेगा कि तीन नंबर नहीं होना चाहिए, दो नंबर या फिर एक नहीं होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। डबल जीरो से लेकर डबल नाइन यहाँ तक नंबर हो सकते, लेकिन तीन डिजिट में नंबर नहीं हो सकते। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम देखेंगे ऑफिशियल्स, टेबल ऑफिशियल्स और कमिश्नर के बारे में। तो देखिए ऑफिशियल्स में एक रेफरी होता है, एक या दो उसमें अंपायर होते हैं। इसके बाद में जो टेबल ऑफिशियल्स हैं उसमें एक कमिश्नर होता है, अगर वो प्रेजेंट हो तो उसकी भी हम हेल्प ले सकते हैं। टेबल ऑफिशियल्स में स्कोरर, असिस्टेंट स्कोरर, टाइमर और शॉट क्लॉक ऑपरेटर होता है। ये पूरे हमारे टेबल के ऑफिशियल्स होते हैं। अधिकारियों द्वारा खेल को चलाने के लिए अलग अलग सिग्नल्स का उपयोग किया जाता है। स्कोर शीट में प्रत्येक फाउल और गोल का उल्लेख किया जाएगा। देखिए जो स्कोर शीट होती है उसके अंदर कौन से प्लेयर ने फाउल किया है और कौन सी टीम का फाउल हुआ है वो और गोल हम लिखते हैं। नेक्स्ट है ओपोनेंट्स ऑन बास्केट। इसका मतलब क्या होता है, जिस टोकरी पर एक टीम अटैक करती है, मतलब टोकरी का मतलब हो गया बास्केट, जिस बास्केट पर एक टीम अटैक करती है उसको ओपोनेंट्स बास्केट कहते हैं। ओपोनेंट मतलब प्रतिद्वंदी या सामने वाली टीम की बास्केट। लेकिन जिस टोकरी के अंदर हम डिफेंड कर रहे हैं, मतलब ये हमारी वाली बास्केट हो गई, उसको ऑन्स बास्केट कहते हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा भी गया है कि ऑन्स बास्केट क्या होती है। ऑन मतलब हमारी, हमारी बास्केट जिसको हमें गोल होने से बचाना है। ये सिंपल सा आप इसको समझिए। How the ball is played, ball को किस तरीके से खेला जाएगा। तो basketball का खेल केवल हाथों से ही खेला जाता है। नियमों के प्रतिबंधों के अधीन जो हमारे रूल्स हैं उनके रिस्ट्रिक्शन है। किसी भी दिशा में बॉल को पास पास करना, फेंकना, टैप करना, लुढ़काना या फिर ड्रिबल करना इसमें शामिल होता है। आप इसमें पैर का यूज़ नहीं कर सकते या फिर बॉडी के किसी और पार्ट को काम में नहीं ले सकते गेम को खेलने के लिए। ओनली ये हाथों से ही खेला जाने वाला गेम है। इसके बाद में हम देखेंगे ड्यूरेशन ऑफ प्ले, ये गेम कितने समय तक का होता है। तो खेल में प्रत्येक 10 मिनट के चार क्वार्टर होते हैं, चार क्वार्टर्स में इस गेम को खेला जाता है। पहले और दूसरे क्वार्टर, जो हमारा पहला हाफ होता है, उसके बीच में दो मिनट का अंतराल होता है, दो मिनट का हमें रेस्ट मिलता है। और तीसरा और चौथा क्वार्टर है उसके बीच में भी दो मिनट का रेस्ट मिलता है। प्रत्येक जो एक्स्ट्रा टाइम होता है उसके अंदर दो मिनट का हमें रेस्ट मिलेगा। अब इसको अच्छे तरीके से समझिए। देखिए, पहला क्वार्टर दस मिनट का हो गया, अब हमें दो मिनट का रेस्ट मिल गया। फिर दूसरा क्वार्टर हुआ, वो भी दस मिनट का हो गया। अब हमें क्या मिलेगा, बीच में ये हो गया इंटरवल, यहाँ पे भी दस मिनट का क्वार्टर है और यहाँ पे दो मिनट का रेस्ट और यहाँ पर भी दस मिनट का क्वार्टर लास्ट हुआ और लास्ट में दस मिनट का क्वार्टर। इसमें देखिए हाफ टाइम पर पंद्रह मिनट का रेस्ट मिलेगा। ये यहाँ पर हमें हाफ टाइम मिला है, यहाँ पे फिफ्टीन मिनट्स का रेस्ट मिलेगा। पहला क्वार्टर हो गया दस मिनट का, फिर दो मिनट का रेस्ट, फिर दूसरा क्वार्टर दस मिनट का, इसका मतलब हाफ टाइम हो चुका है। अब पंद्रह मिनट का रेस्ट मिलेगा। इसके बाद में तीसरा क्वार्टर है दस मिनट का, इसके बाद में दो मिनट का रेस्ट और लास्ट में जो दो मिनट का रेस्ट है उसके बाद में होता है चौथा क्वार्टर। इस तरीके से ये पूरा गेम का टाइमिंग होता है। यदि चौथे क्वार्टर के बाद भी खेल के अंत में स्कोर बराबर हो जाता है तो खेल में अब तक पाँच मिनट का अतिरिक्त समय बार बार दिया जाता रहेगा, जो टाई को तोड़ने के लिए आवश्यक है। देखिए, मान लो चालीस मिनट का गेम कंप्लीट हो गया, इसके बाद में भी स्कोर लेवल हो गया। स्कोर लेवल का मतलब है दोनों टीमों का स्कोर सिक्सटी सिक्सटी हो गया, साठ साठ के स्कोर पर है। तो अब इनको पाँच मिनट का एक्स्ट्रा टाइम देंगे। तो देखिए, हमने देखा था कि प्रत्येक अतिरिक्त अवधि से पहले भी दो मिनट का अंतराल, दो मिनट का इंटरवल दिया जाएगा। तो अब जो पाँच मिनट का टाइम देंगे उससे पहले भी हम दो मिनट का रेस्ट देंगे। दो मिनट के रेस्ट के बाद ही वो पाँच मिनट का एक्स्ट्रा टाइम का गेम होने वाला है। अगर फिर भी स्कोर बराबर हो जाता है तो फिर दो मिनट का रेस्ट देंगे और फिर ये पाँच मिनट का गेम चलेगा और ये ऐसे चलता जाएगा। आई होप आप इसको अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि किस तरीके से हम ब्रेक देते हैं, बीच में इंटरवल देते हैं और फिर गेम को आगे तक लेकर जाते हैं। नेक्स्ट हमारा है beginning and end of a period और द गेम. कोई गेम किस तरीके से शुरू होता है। तो पहला जो क्वार्टर है उसमें रेफरी के हाथों में जंप बॉल के लिए टॉस पर छोड़ी जाती है और उसके बाद आती है। इसका मतलब क्या हो गया, ये basketball का कोर्ट है, ये यहाँ पर जो सेंटर में सर्कल होता है वहाँ पर रेफरी खड़ा होगा। एक प्लेयर इस टीम का यहाँ पर है और एक प्लेयर इस टीम का यहाँ पर है, दोनों सर्कल में आएँगे और रेफरी है वो बॉल को ऊपर टॉस करेगा, बॉल को ऊपर उछाल देगा। ये दोनों प्लेयर उस बॉल को टैप करेंगे, ऊपर से उसको टैप करके अपने जो टीम मेंबर हैं उनको बॉल पास करेंगे और बॉल अपने पोजीशन में ले लेंगे। पोजीशन में लेने का मतलब है बॉल अपने कंट्रोल में ले लेंगे और फिर गेम को आगे चलाते रहेंगे। अन्य जो भी क्वार्टर्स हैं उनमें गेंद ऑफिशियल्स के द्वारा थ्रोइन के लिए खिलाड़ियों को दिया जाता है। आपको याद होगा हमने थ्रोइन देखे थे, ये जो लाइन देखी थी यहाँ पर दो थ्रोइन थे, एक यहाँ पर था एक यहाँ पर, और यहाँ पर इसकी डिस्टेंस भी हमने देखी थी। तो ये जो थ्रोइन लाइन है यहाँ पर बाकी जो क्वार्टर्स हैं पहले क्वार्टर के अलावा यहाँ पर एक प्लेयर खड़ा रहता है और वो बॉल को थ्रो करता है। इस तरीके से ये पूरा गेम आगे तक चलता जाता है। नेक्स्ट हम देखने वाले हैं टाइम आउट। टाइम आउट हम किस तरीके से लेते हैं basketball के अंदर। तो देखिए टाइम आउट का जो ड्यूरेशन है वो होता है एक मिनट का, मैक्सिमम एक मिनट का टाइम आउट हम ले सकते हैं। प्रत्येक टीम पहले हाफ में दो मिनट का टाइम आउट लेती है। अब देखिए एक टीम है पहले हाफ के अंदर दो टाइम आउट ले सकती है और दूसरे हाफ में तीन टाइम आउट ले सकती है। टोटल दो ही हाफ होते हैं, चार क्वार्टर्स होते हैं। पहले हाफ में दो टाइम आउट और तीसरे हाफ में ले सकती है तीन टाइम आउट। लेकिन अगर चौथे क्वार्टर में अगर सिर्फ दो मिनट का समय बचा हो तो टाइम आउट नहीं दिया जाएगा, क्योंकि तीन टाइम आउट दूसरे हाफ में मिल रहे हैं, लेकिन लास्ट क्वार्टर बचा हुआ है और आठ मिनट कंप्लीट हो चुके हैं, मतलब दो मिनट और बची हैं। अब उनको टाइम आउट नहीं मिलेगा, दो मिनट से पहले आप टाइम आउट ले सकते हो, लास्ट के दो मिनट में टाइम आउट नहीं मिलता। प्रत्येक जो एक्स्ट्रा टाइम है उसके लिए भी एक टाइम आउट दिया जाएगा, मतलब जो पाँच मिनट का एक्स्ट्रा गेम चलेगा उसके अंदर भी आप एक टाइम आउट ले सकते हो। और टाइम आउट की ड्यूरेशन कितनी होती है, सिक्सटी मिनट्स की, एक मिनट का समय होता है टाइम आउट का। गोल की बात कर लेते हैं। टू पॉइंट एरिया हमने देखा था, टू पॉइंट एरिया के अंदर बनाई गई एक बास्केट में हमें दो पॉइंट्स मिलते हैं। Two point field goal area भी जिसको हम बोलते हैं, उसके अंदर बड़ा वाला आर्क था, उसके अंदर जो एरिया होता है, ये वाला यहाँ पर एरिया होता है, ये होता है टू पॉइंट गोल एरिया। और थ्री पॉइंट गोल एरिया होता है ये जो बड़े वाले आर्क हैं उनके बीच में, ये थ्री पॉइंट गोल एरिया होता है। यहाँ से बॉल अगर हम थ्रो करके बास्केट के अंदर डाल देते हैं तो हमें तीन पॉइंट्स मिलेंगे। फ्री थ्रो के लिए बनाई गई बास्केट में प्रत्येक सफल प्रयास के लिए एक पॉइंट मिलेगा। फ्री थ्रो भी दिए जाते हैं, ये लाइन है, यहाँ पर बास्केट है, यहाँ से हम बॉल को बास्केट कर रहे हैं। अगर हमने बास्केट कर दिया तो हमें एक पॉइंट मिलेगा। तो इस तरीके से टू पॉइंट, थ्री पॉइंट और एक पॉइंट दिया जाता है basketball के अंदर। नेक्स्ट हम देखने वाले हैं सब्सटीट्यूशन के बारे में। सब्सटीट्यूट हम किस तरीके से करते हैं उनके भी कुछ नियम हैं। तो एक टीम एक खिलाड़ी को प्रतिस्थापन अवसर, सब्सटीट्यूशन जो अपॉर्चुनिटी होती है उसके अंदर सब्सटीट्यूट कर सकती है। जब खेल की घड़ी रुकी हुई हो, क्लॉक की स्पीड जब रुक जाती है, तभी हम सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं और गेंद डेड हो गई हो। डेड होने का मतलब है, मान लो दोनों टीमें खेल रही हैं और एक टीम के पास बॉल है और बॉल को लेकर वो दूसरी साइड जा रहे हैं, तो उस टाइम पर क्या होगा, सब्स्टिट्यूट हम नहीं कर पाएंगे क्योंकि बॉल लाइव है। लाइव बॉल के अंदर सब्स्टिट्यूशन नहीं होगा। जब तक बॉल डेड नहीं हो जाए हम प्लेयर्स को चेंज नहीं कर सकते। वो तभी होगा जब बॉल डेड हो गई हो, बॉल बाहर चली गई हो, उसके बाद में घड़ी रुकी हुई हो, उस टाइम पर ही हम सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। Game lost by forfeit and default, उसमें क्या होता है, देखिए खेल एक टीम द्वारा कब हारा जाता है, एक टीम एक गेम को कब हार जाती है, ये कब होगा, जब वो टीम ही एब्सेंट हो, तो उसको हम हारा हुआ करार दे सकते हैं। इसके बाद में कोर्ट पर अगर पांच खिलाड़ियों के साथ कोई टीम प्रेजेंट नहीं होती है तो भी हम उस टीम को हारा हुआ डिक्लेयर कर देंगे। निर्धारित समय में खेल को रोकने के लिए अगर कोई टीम है बार बार गेम को रोकने के लिए वो ट्राई कर रही है और गेम को एक्सटेंड कर रही है, तो भी हम उस टीम को हारा हुआ घोषित कर देंगे। और अगर कोई टीम खेलने से इनकार कर देती है तो उस टीम को भी हम हारा हुआ डिक्लेयर कर सकते हैं। ऐसे में विरोधी टीम क्या करेगी, बीस जीरो से विजेता घोषित कर दिया जाएगा। अगर कोई टीम खेलने से इनकार कर देती है तो हम क्या करेंगे, सामने वाली टीम को बीस जीरो से सामने वाली टीम विनर डिक्लेयर हो जाएगी। जब खेल कोर्ट में चल रहे खेल के दौरान किसी टीम के पास दो से कम खिलाड़ी हों तो खेल डिफ़ॉल्ट रूप से खो सकता है। और ऐसी कंडीशन में क्या होगा, दो जीरो से एक टीम को विनर डिक्लेयर कर देंगे, क्योंकि एक टीम में दो ही प्लेयर बचे हैं तो वो खेलेंगे कैसे। तो ऐसी कंडीशन में हम डिफ़ॉल्ट फॉर्म में उस मैच को हम उस टीम को हारा हुआ घोषित कर सकते हैं। इसके बाद देखिए वायलेशन। वायलेशन का मतलब एक तरह से हम फाउल बोल सकते हैं, वायलेशन बोलते हैं basketball की लैंग्वेज में। तो वायलेशन नियमों का एक उल्लंघन है। खेल के दौरान बहुत सारे टाइप के वायलेशन होते हैं। खिलाड़ी सीमा से बाहर, player out of bounds and ball out of bounds. एक खिलाड़ी आउट ऑफ बाउंड होता है जब उसके शरीर का कोई हिस्सा साइड लाइन या फिर एंड लाइन इसके संपर्क में आ जाता है। अगर उनको दोनों को टच कर देता है तो वो प्लेयर आउट ऑफ बाउंड हो जाता है। ड्रिबलिंग की बात करते हैं। ड्रिबलिंग कब शुरू होती है? जब कोई खिलाड़ी खेल कोर्ट पर एक लाइव गेंद, जब मैच चल रहा हो, लाइव गेंद पर कंट्रोल ले लेता है, उसको फेंकता है, उसको टैप करता है और लुढ़काता है, उसे फर्श पर ड्रिबल करता है। ये पूरा ड्रिबलिंग का होता है। या जानबूझकर बैकबोर्ड के खिलाफ फेंकता है और किसी अन्य खिलाड़ी को छूने से पहले उसे फिर से छूता है, तो ये एक वायलेशन माना जाता है। मतलब वो खुद ही खेल रहा है, बॉल को टैप कर रहा है, ड्रिबल कर रहा है, लुढ़का रहा है और उसको बॉल को फेंक रहा है खुद के कंट्रोल में लेने के बाद, तो ये भी एक वायलेशन है। एक ड्रिबल तब समाप्त होता है जब खिलाड़ी एक साथ दोनों हाथों से गेंद को छूता है।
दोनों हाथों से आप बॉल को नहीं छू सकते, या गेंद को एक या दोनों हाथों में आराम से पकड़कर खड़ा रहता है। आप ड्रिबल कर सकते हो, लुढ़का सकते हो, टैप कर सकते हो, बॉल को थ्रो कर सकते हो, लेकिन आप बॉल को पकड़ के खड़े नहीं रह सकते और दोनों हाथ से ड्रिबल भी नहीं कर सकते। बैक कोर्ट का भी एक फाउल होता है या फिर बैक कोर्ट का भी एक वायलेशन होता है। बॉल के साथ विपरीत टीम के कोर्ट में प्रवेश करने के पश्चात वापस अपने कोर्ट में बॉल को पास करना बैक कोर्ट फाउल होता है। इसके बाद मैच थ्रो इन से शुरू होता है। देखिए इसमें क्या होता है, आप सामने वाली टीम के कोर्ट में चले गए, उसके बाद में वापस अपने कोर्ट में अगर रिटर्न आ रहे हो, वापस आ रहे हो बॉल को लेकर, तो उसको बैक कोर्ट फाउल हम मानते हैं। उसके बाद में जब मैच रुक जाएगा तो थ्रो इन से हम बॉल को शुरू करेंगे। थ्रो इन हमने देखा था, यहाँ पे ये दो ऐसे लगे होते हैं पॉइंट, यहाँ से हम बॉल को थ्रो करके वापस गेम को शुरू करेंगे। वायलेशन में अगला पॉइंट है टाइम रूल का। तो देखिए पहला है थ्री सेकेंड का। थ्री सेकेंड का मतलब है एक खिलाड़ी लगातार तीन सेकंड से अधिक तक लाइव गेंद के साथ रिस्ट्रिक्टेड एरिया में गेंद को अपने पास नहीं रख सकता। हमने देखा था जब हमने डायग्राम बनाया था, यहाँ पर लिखा था रेस्ट्रिक्टेड एरिया, यहाँ पर जो रिस्ट्रिक्टेड एरिया है इसके अंदर बॉल को तीन सेकंड से ज़्यादा कोई प्लेयर नहीं रख सकता। इसके बाद में रूल है फाइव सेकंड्स का। तो एक प्लेयर बॉल को पाँच सेकंड से अधिक समय तक रोक कर नहीं रख सकता। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई प्लेयर खड़ा है और उस बॉल को लेकर लंबे टाइम तक किसी को पास ही नहीं कर रहा, तो पाँच सेकंड से ज़्यादा वो नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है एट सेकंड रूल। एक टीम को आठ सेकंड के अंदर विरोधी टीम के कोर्ट में जाना होता है। कोई टीम मान लो बहुत ज़्यादा लीड में खेल रही है और ये सेंटर लाइन से इस साइड वो खेल रही है, बहुत ज़्यादा लीड में है, लेकिन वो आठ सेकंड से ज़्यादा इस कोर्ट में नहीं रह सकते। आठ सेकंड के अंदर अंदर उनको सामने वाले कोर्ट में जाना ही होता है। एक होता है ट्वेंटी फोर सेकेंड रूल। उसके अंदर जब कोई टीम गेंद पर अपना पोजीशन कर लेती है, अपना कब्जा कर लेती है, तो उन्हें अधिकतम चौबीस सेकंड के भीतर बास्केट के लिए शॉट लगाने का प्रयास करना होता है। देखिए अब मान लो इस टीम के पास गेंद है और आठ सेकंड तक वो सामने वाले कोर्ट में चली जाएगी, लेकिन चौबीस सेकंड तक उनको एक ट्राई करना पड़ेगा बास्केट में बॉल को थ्रो करने का। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो बास्केट में बॉल को मार ही नहीं रहे और सामने वाले कोर्ट में भी चले गए, लेकिन एक दूसरे को बॉल पास कर रहे हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ये टाइम रूल का वायलेशन होता है। तो टाइम रूल के अंदर टोटल ये चार इंपॉर्टेंट वायलेशन आपको देखने को मिलते हैं, three second, five second, eight second और ट्वेंटी फोर सेकेंड। आई होप आप इनको अच्छे तरीके से समझे होंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट है फाउल्स के बारे में। तो फाउल्स में सबसे पहले नियमों का उल्लंघन होता है ये भी, और खेल भावना का गलत परिचय जब कोई प्लेयर देता है तो उसको हम फाउल देते हैं। एक बार जब एक टीम एक क्वार्टर में चार फाउल कर लेती है तो प्रत्येक अगले फाउल में विरोधी टीम को दो फ्री थ्रो दिए जाते हैं। मतलब एक क्वार्टर के अंदर किसी टीम ने चार फाउल कर दिए, अब क्या होगा, चार फाउल तक तो कोई बात नहीं, लेकिन जब भी पांचवा फाउल होगा, पांचवा फाउल आते ही सामने वाली टीम को दो फ्री थ्रो मिल जाएंगे। फ्री थ्रो मतलब यहाँ पे एक प्लेयर खड़ा होगा और यहाँ पर बास्केट है, उसको बॉल को बास्केट में मारना होता है। अगर बास्केट में मार दिया तो एक पॉइंट मिल जाएगा। कब मिलेगा? पांचवा फाउल करने पर। और कौन से में? एक क्वार्टर में। ऐसे नहीं है पूरे गेम में, एक क्वार्टर में पांच फाउल करने पर ये दिया जाता है। फाउल के कई प्रकार हैं, personal foul, technical foul, unsportsmanlike foul, disqualifying foul, ये इस तरीके से प्रकार होते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे पर्सनल फाउल। इसके अंदर क्या होता है, एक पर्सनल फाउल तब होता है जब आमने सामने इलीगल कॉन्टैक्ट हो जाता है दो प्लेयर्स का, मतलब प्लेयर्स एक दूसरे को चोट पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, उसको ब्लॉक कर रहे हैं, धक्का दे रहे हैं या फिर उस पर चार्ज कर रहे हैं। तो ये जो एबनॉर्मल पोजीशन होती है इसको रफ और वायलेंट प्ले में शामिल किया जाता है, इसको हम बोलेंगे पर्सनल फाउल। पांच से अधिक व्यक्तिगत fouls, more than five personal fouls करने वाले खिलाड़ी को खेल से बाहर रखा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आपको ध्यान में रखना है। एक सिंगल प्लेयर है, एक, एक इंडिविजुअल प्लेयर है, अगर उसने पांच से ज़्यादा फाउल कर दिए तो उसको गेम से बाहर कर दिया जाता है। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में भी पूछा गया है। चार्जिंग क्या होती है? एक ऑफेंसिव फाउल होता है ये, और ये तब होता है जब कोई खिलाड़ी डिफेंसिव प्लेयर को धक्का मारता है, पुश करने पर ये फाउल दिया जाता है और गेंद उस टीम को दे दी जाती है जिस पर फाउल किया गया था। ब्लॉकिंग क्या होता है? ब्लॉकिंग के अंदर एक इलीगल पर्सनल कॉन्टैक्ट हो जाता है जो गेंद के साथ या उसके बिना ओपोनेंट की जो प्रोग्रेस है उसको रोकने की कोशिश करता है या उसमें बाधा डालता है। ये होता है ब्लॉकिंग। मतलब आप किसी को ब्लॉक कर रहे हो, वो बॉल को लेकर जा रहा है, आप उसको ब्लॉक कर रहे हो, ये भी एक फाउल माना जाता है। ये थे पूरे पर्सनल फाउल। अब हम बात करते हैं टेक्निकल फाउल की। तो देखिए ये एक बिहेवियर नेचर का पार्ट है, इसमें नॉन कॉन्टैक्ट फाउल होता है। इसमें क्या होता है कि आप सामने वाले प्लेयर को डिसग्रेस कर रहे हो, उसकी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, गलत वर्ड्स का आप यूज़ कर रहे हो या फिर टाइम को डिले करने की कोशिश कर रहे हो, वो होता है टेक्निकल फाउल के अंदर। इसके बाद में अनस्पोर्ट्समैन लाइक फाउल। उसके अंदर क्या होगा, ये एक ऐसा फाउल होता है जो खेल की भावना या कठोर संपर्क बनाया जाता है। इसके अंदर क्या होगा कि आप गेम की स्पिरिट को तोड़ रहे हो, सही तरीके से गेम को आप नहीं खेल रहे हो, तब ये फाउल आपको दिया जाता है। लास्ट में डिस्क्वालिफिकेशन फाउल। यह खिलाड़ियों, कोचेज और डेलीगेशन मेंबर्स द्वारा की गई कोई भी हिंसात्मक कार्रवाई के लिए दिया जाता है। कोई भी प्लेयर्स हैं या फिर बाहर जो टीम बेंच पे उनके ऑफिशियल सपोर्ट स्टाफ बैठा हुआ होता है, वो भी अगर गलती करता है तो ये डिस्क्वालिफिकेशन फाउल उनको दे दिया जाता है। बाकी जो सारे फाउल्स थे वो प्लेयर्स के लिए थे, लेकिन डिस्क्वालिफिकेशन फाउल्स में कोचेज भी आ जाते हैं और डेलीगेशन मेंबर भी आ जाते हैं जो किसी टीम के साथ होते हैं। ये पूरे फाउल्स थे।
इसके बाद देखिए, पेनल्टी के अलावा प्रत्येक फाउल का आरोप लगाया जाएगा और अपराधी के खिलाफ स्कोर शीट में भी दर्ज किया जाएगा और उसको फिर दंड दिया जाएगा। देखिए, कोई भी प्लेयर जब फाउल करता है तो उसको हम नोट कर लेंगे स्कोर शीट के अंदर। स्कोर शीट के अंदर उसको हम मेंशन कर लेंगे कि उस पर्टिकुलर प्लेयर का फाउल हुआ है। लड़ाई में शामिल खेल कोर्ट पर खिलाड़ियों के खिलाफ पॉसिबल जो फाउल पेनल्टी है वो सारी फाउल पेनल्टी लगाई जाएंगी और नियमों के अनुसार हम उसको डील करेंगे। जो हमारे रूल्स हैं उनके अकॉर्डिंग हम उनको डील करने की कोशिश करते हैं। अब हम बेसिक Skills की बात कर लेते हैं। फाउल्स हमने देख लिए। अब बेसिक Skills में सबसे पहले आता है ड्रिबलिंग। तो गेंद को कोर्ट के पार ले जाना, डिफेंसिव प्लेयर से दूर जाना, एक अच्छी पासिंग लाइन बनाना या फिर ढूंढना, फेकिंग एक्शन का उपयोग करना, एक पर एक और निश्चित रूप से गोल करने के लिए गेंद को स्कोर करना, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट है, ये आपको आना ही चाहिए। विभिन्न प्रकार की ड्रिबलिंग्स होती हैं, कई स्टेशनरी होती हैं, मतलब आप एक जगह पे खड़े हुए हो, और कई होते हैं मूविंग पोजीशन, अलग अलग आप ड्रिल्स कर रहे हो, अलग अलग आप प्रैक्टिस कर रहे हो। ये देखिए, ये पूरे टाइप्स हैं ड्रिबल के, stationary, low, high, change of pace, cross over, behind the back, between the legs, speed dribble, reverse spin dribble. Dribble का मतलब बॉल को आप ऊपर से टैप कर रहे हो और नीचे बॉल जब हिट होकर वापस ऊपर आती है, इस पूरी प्रोसेस को ड्रिबल बोलते हैं। इसमें आप बॉल को ऐसे भी घुमाकर ले जाते हो। ये अलग अलग टाइप्स हैं। लो ड्रिबल मतलब आप बॉल को एकदम नीचा रख रहे हो, बार बार उसको नीचे नीचे टैप करके जा रहे हो। हाई ड्रिबल मतलब बॉल को ऊंचा आप टप्पा खिलाकर आगे की तरफ लेकर जा रहे हो। ये अलग अलग टाइप्स की ड्रिबल होती है। तो ये बेसिक स्किल है basketball के अंदर, ये तो आपको आनी ही चाहिए। नेक्स्ट जो स्किल है उसकी हम बात कर रहे हैं वो है पासिंग एंड रिसीविंग। एक अच्छे ऑफेंसिव अटैक के लिए सटीक पास होना चाहिए और रिसीविंग की आवश्यकता होती है। इसके लिए आपको एक अच्छा शूटर ढूंढना पड़ेगा। पासिंग रिसीविंग का मतलब क्या है, एक प्लेयर यहाँ पर खड़ा है, एक प्लेयर यहाँ पर, इसने पास किया और इसने इसको रिसीव किया। ए प्लेयर ने पास किया है और बी प्लेयर ने उसको रिसीव किया है। ये सिंपल सा इसको समझना है। पासिंग है और ये रिसीविंग है। पासिंग की क्वालिटी बढ़ाने के लिए फेक और फेंट का इस्तेमाल किया जाता है। स्थिर और गतिशील समूह और टीम के अभ्यास के दौरान ये एक या दोनों हाथों का उपयोग करके विभिन्न प्रकार के पासिंग होते हैं। देखिए, पासिंग के अंदर फेक और फेंट का मतलब क्या होता है, आप किसी को चकमा दे रहे हो, आप मान लो दोनों प्लेयर एक टीम के यहाँ खड़े हो और बीच में कोई प्लेयर है सामने वाली टीम का, तो आप इसको पास देने के लिए आपने एक फेक एक्शन किया, आपने एक नकली एक्शन किया और यहाँ पर दोनों हाथ करके आपने इस साइड पास दे दिया। ये भी एक पासिंग की टेक्निक है। ऐसी ड्रिल्स करनी चाहिए हमें, ऐसी प्रैक्टिस करनी चाहिए जिससे कि हम इनको सीख सकें। ये स्टेशनरी होती है, मतलब एक जगह पे खड़े होकर भी आप पास कर सकते हो, और ये मूविंग ग्रुप भी होती हैं, आप भागते भागते ड्रिबल करते हुए भी इसको पास कर सकते हो।
अलग अलग होते हैं, chest, overhead, push, bounce, shoulder, hook, off the dribble और बेसबॉल पास। ये पूरे पासेज की टाइप्स। इसके बाद में नेक्स्ट जो स्किल है वो है शूटिंग। शूटिंग के अंदर खेल का उद्देश्य स्कोरिंग मैक्सिमम पॉइंट्स। हमारा पर्पस होता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट्स ले सकें, इसलिए किसी गेम को जीतने के लिए टीम की शूटिंग में सुधार होना ज़रूरी है। ये देखिए जंप शॉट है, dunk shot, free throw, layup shot और थ्री पॉइंट शॉट, ये पूरे शॉट्स के टाइप है। शूटिंग भी हमें करनी होती है। शूटिंग करने का मतलब है यहाँ पर बास्केट है और एक प्लेयर भाग कर आ रहा है और बास्केट के अंदर बॉल को थ्रो कर रहा है, तो ये तो हमें आना ही चाहिए। तो इस तरीके से हमने बेसिक Skills देख ली basketball की। अगर हमें basketball को सीखना है तो ये बेसिक Skills तो हमें आनी ही चाहिए। इसके बाद देखिए रिबाउंडिंग होता है। रिबाउंडिंग का पर्पस होता है मिस्ड फील्ड गोल या फ्री थ्रो के बाद basketball को अपने पोजीशन में लेना, क्योंकि रिंग और बैकबोर्ड से वो रिबाउंड करता है। रिबाउंड का मतलब है ये मान लो बैकबोर्ड है, ए टीम ने यहाँ पर बॉल को थ्रो किया, उसके बाद में बॉल यहाँ पर लगकर वापस जब आती है तो बी टीम ने उसको अपने पोजीशन में ले लिया, अपने अधिकार में ले लिया, अपने कब्जे में ले लिया। ये होता है रिबाउंडिंग। रिबाउंड बार बार अगर कोई प्लेयर ले रहा है इसका मतलब वो एक अच्छा basketball प्लेयर है। यह खेल में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्योंकि अधिकांश पोजीशन समाप्त हो जाता है जब एक टीम एक शॉट चूक जाती है। जब एक टीम एक शॉट को मारती है और वो शॉट नहीं होता है तो बॉल उनके पोजीशन से चले जाती है, सामने वाली जो बी टीम है वो उस गेम को, वो उस बॉल को ले लेगी और आगे चले जाएगी। रिबाउंड के दो टाइप होते हैं, एक होता है ऑफेंसिव और एक होता है डिफेंसिव। ऑफेंसिव में क्या है, जब गेंद को ऑफेंसिव साइड द्वारा रिकवर किया जाता है और पोजीशन नहीं बदलता है, मतलब ये है बैकबोर्ड और यहाँ पर आप बॉल को थ्रो कर रहे हो, बॉल यहाँ पर बास्केट हुई या फिर नहीं हुई, उसके बाद में भी ये मान लो ए टीम है और वापस बॉल रिबाउंड यहाँ पर होकर, मतलब यहाँ से टप्पा खाकर वापस आती है और बॉल वापस ए टीम के पास ही रह जाती है, उसको बोलते हैं ऑफेंसिव रिबाउंड। इसके बाद में नेक्स्ट है डिफेंसिव रिबाउंड। डिफेंसिव रिबाउंड में ये ए टीम से बॉल बी टीम की तरफ चली जाएगी, दूसरी टीम के पोजीशन में बॉल चली जाएगी, दूसरी टीम उस बॉल को अपने कब्जे में कर लेगी। रिबाउंड क्या है, अधिकांश डिफेंसिव होता है क्योंकि डिफेंस की टीम मिस्ड जो शॉट होते हैं उनको रिकवर करने के लिए अच्छी कंडीशन में रहती है। ज़्यादातर हम देखते हैं जो रिबाउंड लेते हैं वो मान लो ए टीम से बी टीम में ही जाते हैं, क्योंकि इस टीम के मारने के बाद ये टीम उस बॉल को लेने के लिए तैयार रहती है। लेकिन कई बार ऑफेंसिव डिफेंसिव तरीके से भी रिबाउंड लिए जाते हैं। इसके बाद देखिए डिफेंस की बात करते हैं।
तो डिफेंस को नॉर्मली तीन टाइप्स में डिवाइड किया गया है। पहला है मैन टू मैन डिफेंस। इसके अंदर क्या होता है, एक प्लेयर एक प्लेयर को डिफेंड करेगा। इस तरीके से आप इसको समझ सकते हो। एक आदमी एक आदमी को डिफेंस करने वाला है, एक प्लेयर को वो रोकने वाला है। उसके बाद में नेक्स्ट है जोन डिफेंस। जोन के अंदर एक स्पेसिफिक एरिया होता है कि इस एरिया के अंदर इस प्लेयर को डिफेंड करना है। ये वाला एरिया है, ये इस प्लेयर का है। इस तरीके से इसको जोनल डिफेंस बोलते हैं। और तीसरा जो है वो है कंबाइंड डिफेंस। उसमें क्या होगा, एक मैन को भी डिफेंड करना है और एक एरिया को भी डिफेंड करना है। इन दोनों को हमें डिफेंड करना पड़ता है। जब कोई बहुत ही शानदार प्लेयर होता है सामने वाले टीम के, उसको रोकने के लिए हम मैन टू मैन डिफेंस भी करते हैं और हम जोनल डिफेंस भी करते हैं। ये पूरी डिफेंस की तीनों टाइप्स होती हैं। इनको आप अच्छे तरीके से समझ सकते हो। वीडियो पॉज करके आप इनको रीड आउट भी कर सकते हो। नेक्स्ट हम देखेंगे नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर basketball को कौन सी बॉडीज चलाती हैं, कौन कौन सी वो संस्थाएं हैं। सबसे पहले है FIBA, federation of international basketball association. ये इसका लोगो है। इसकी स्थापना हुई थी 18 जून 1932 को जिनेवा के अंदर, जो कि स्विट्जरलैंड के अंदर है। अभी इसका हेडक्वार्टर है मीस, स्विट्जरलैंड में। अगर इसकी मेंबरशिप की बात करें तो फीबा के अंदर अभी टोटल 212 देश शामिल हैं। ऑफिशियल लैंग्वेज वहाँ की इंग्लिश और फ्रेंच है। इसके पहले प्रेसिडेंट हैं लियोन बोफोर्ड, जो कि 1932 में बने थे। अब इसके ऑनरेरी प्रेसिडेंट की बात कर लेते हैं, वो हैं जेम्स नाइस्मिथ, जिन्होंने इस गेम को शुरू किया था। वो कब बने थे? 1936 के जो समर ओलंपिक्स थे उनमें उनको ऑनरेरी प्रेसिडेंट बनाया गया था। मतलब उनको एक मानद उपाधि दी गई थी। परमानेंट जो प्रेसिडेंट थे वो तो लियोन बोफोर्ड थे। तो इनको आप सभी को ध्यान में रखिए। इसकी स्थापना हुई थी जिनेवा के अंदर और हेडक्वार्टर है मीज, स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट हम देखेंगे BFI, basketball federation of India. इसकी स्थापना 1950 को नई दिल्ली के अंदर हुई थी। इसकी पहली प्रेसिडेंट पूनम हाइजन। इसके बाद देखिए इंडियन जो टीम है उसको हम यंग केजर्स बोलते हैं। 1936 में फीबा से हम एफिलिएट हो चुके थे। 1936 में हमें फीबा से मान्यता मिल गई थी। तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है एक तो कि इंडिया के जो प्लेयर्स हैं उनको क्या बोलते हैं, उनको बोला जाता है यंग केजर्स। वैसे भी केजर्स नाम है, ये basketball प्लेयर्स के लिए ही आता है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हमारा रहेगा मेजर टूर्नामेंट्स। तो देखिए इंटरनेशनल लेवल पर ये मेजर टूर्नामेंट्स होते हैं। इसमें basketball वर्ल्ड कप आ गया, जिसको फीबा वर्ल्ड चैंपियनशिप भी हम बोलते हैं। ओलंपिक गेम्स आ गए। इसके बाद में अमेरिकन टूर्नामेंट्स हैं, यूरोपियन टूर्नामेंट्स और नेशनल टीम टूर्नामेंट्स हैं। इस तरीके से NBA, Argentine, European league, Italian league, Spanish league, इस तरीके से ये पूरे मेजर इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स होते हैं। इसके बाद में अगर इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट्स की बात करें तो वो आ जाते हैं हमारे नेशनल लेवल के टूर्नामेंट्स। इसमें देखिए Basalat Jha trophy, BC Gupta trophy, federation cup, SM Arjun Raja trophy, Todd memorial trophy, William Jones cup, Bangalore blues challenge cup और नेहरू कप।
ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। इंटरनेशनल लेवल के कप एग्जाम में देखने को हमें कम ही मिलेंगे, लेकिन आपको ये जो नेशनल लेवल के मेजर टूर्नामेंट्स हैं इनके बारे में आपको पूछ सकते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। ओलंपिक्स में देख लेते हैं, इसमें क्या है, समर ओलंपिक्स के अंदर 1936 से लगातार पुरुषों की कैटेगरी में basketball को खेला जा रहा है। एक मेडल स्पोर्ट के रूप में जब ये शामिल हुआ था, उससे पहले हमने देख लिया कि 1904 के जो सेंट लुइस के ओलंपिक हुए थे उसमें एक डेमोन्स्ट्रेशन इवेंट के रूप में इसको शामिल किया गया था। अगर महिला basketball की बात करें तो 1976 के जो मॉन्ट्रियल ओलंपिक हुए थे उसके अंदर वुमेन्स basketball को शामिल किया गया था। 9 जून 2017 इसके अंदर थ्री इंटू थ्री मतलब एक basketball टीम में तीन प्लेयर होंगे, तीन इंटू तीन, तीन प्लेयर की basketball जो कंपटीशन है वो शुरू हो गई थी। और वो कब शुरू हुई थी? 2020 के समर ओलंपिक्स से। पहला इसका टूर्नामेंट कंप्लीट हो चुका है, थ्री इंटू थ्री basketball. भारत ने ओलंपिक में केवल एक ही बार 1980 मॉस्को ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया है। एक ही बार भारत ने पार्टिसिपेट किया है 1980 के अंदर, ये आपको ध्यान में रखना है। और ये पार्टिसिपेट हम तब कर पाए थे जब उस टाइम का जो सोवियत यूनियन था, जो कि आज का रसिया बन चुका है, उसने अफगानिस्तान पर 1979 में अटैक कर दिया था। तो इस अटैक के अगेंस्ट में बहुत सारे कंट्रीज़ ने बॉयकॉट कर दिया था उस ओलंपिक को, क्योंकि ओलंपिक भी मॉस्को में ही हो रहा था। तो बहुत सारे जो कंट्रीज़ थे उन्होंने मना कर दिया कि हम ओलंपिक में नहीं खेलेंगे। तब इंडिया का नंबर आ गया और इंडिया ने 1980 का पहला ओलंपिक खेला basketball के अंदर। सबसे ज़्यादा अगर गोल्ड मेडल की बात करें तो वो अमेरिका ने जीते हैं, टोटल 25 गोल्ड मेडल जीते हैं basketball के अंदर। और पहला मेडल मेंस में अमेरिका ने और वुमेन्स में जीता सोवियत यूनियन ने 1976 में, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है एशियन गेम्स। तो एशियन गेम्स के अंदर उन्नीस सौ इक्यावन का जो पहला एडिशन था उसके अंदर ही basketball को शामिल कर लिया गया था और इंडिया उसमें चौथे स्थान पर रहा था, फोर्थ प्लेस पर रहा था इंडिया पहले एशियन गेम्स में basketball के अंदर। एशियन गेम्स में basketball के अंदर पहला गोल्ड मेडल फिलीपींस ने जीता था जापान को हराकर, ये आपको ध्यान रखना है। सबसे ज़्यादा अगर मेडल्स की बात करें तो वो सरप्राइजिंग है, चाइना ने जीते हैं। basketball आपने सुना होगा कि बहुत ज़्यादा ऊंची हाइट वाले जो प्लेयर्स होते हैं उनका गेम होता है, लेकिन आपने अगर देखा हो तो चाइना के जो प्लेयर्स हैं या फिर चाइना के जो लोग हैं उनकी हाइट कम होती है, लेकिन फिर भी उनका डोमिनेंस basketball के अंदर एशियन गेम्स में सबसे ज़्यादा है। चाइना ने 16 गोल्ड जीते हैं, इनमें इनमें मेंस में 8, वुमेंस में 6, थ्री बाई थ्री का एशियन गेम्स में अभी हाल ही में स्टार्ट हुआ है, उसके अंदर भी मेंस और वुमेंस कैटेगरी के अंदर उन्होंने गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। नेक्स्ट है कॉमनवेल्थ गेम्स। तो देखिए basketball अभी तक दो बार ही कॉमनवेल्थ गेम्स में शामिल हुआ है। सबसे पहले कब हुआ था? 2006 के तो मेलबर्न में कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे उसके अंदर, और अभी 2018 के जो कॉमनवेल्थ गेम्स हैं गोल्ड कोस्ट के अंदर वहाँ पर शामिल हुआ है।
दो बार इसको शामिल किया गया है। लेकिन अगस्त 2017 में क्या डिसाइड किया गया कि थ्री इंटू थ्री का जो basketball है उसको शामिल किया जाएगा 2022 के बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर। सबसे ज़्यादा अगर मेडल्स की बात करें तो वो चार मेडल जीते हैं ऑस्ट्रेलिया ने, दो मेंस में और दो वुमेंस में। इसके बाद देखिए फेमस प्लेयर्स की बात कर लेते हैं तो इंटरनेशनल लेवल पर ये कुछ फेमस प्लेयर्स हुए हैं जिसमें कि Kobe Bryant, Michael Jordan, Yao Ming ऐसे नाम हैं। ये जो फेमस नाम है ये आपको पता होनी चाहिए, लेकिन अगर ये पता नहीं भी होते हैं तो इंडिया के जो फेमस प्लेयर हैं इनके बारे में तो आपको ज़रूर पता होना चाहिए। इनमें अमजोत सिंह, सतनाम सिंह, अजमेर सिंह, सीबा मगोन और खुशीराम, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अजमेर सिंह को hoopster on a new high भी कहा जाता है क्योंकि 1980 का जो मॉस्को ओलंपिक था उसके अंदर ये इंडिया के स्टार प्लेयर थे। सीबा मगोन को queen of basketball in India कहा जाता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Siba Magan queen of basketball in India. Khushiram को the scoring machine of Asia, ये तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछने को मिल सकता है। नेक्स्ट हम अवार्ड्स की बात कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले अर्जुन अवार्ड देखेंगे। सरबजीत सिंह को 1961 में अर्जुन अवार्ड दिया गया था basketball के अंदर। उसके बाद में खुशीराम, गुरदयाल सिंह, हवलदार हरिदत्त, गुलाब अब्बास मुंतसिर से लेकर ओम प्रकाश, अजमेर सिंह, राधेश्याम, सुमन वर्मा, इतने प्लेयर्स को अभी तक अर्जुन अवार्ड मिल चुका है। इसका मतलब basketball के अंदर अर्जुन अवार्ड ही बहुत ज़्यादा है। लेकिन अगर हम ध्यानचंद अवार्ड की बात करें तो वो अभी तक दो ही प्लेयर को मिला है, अपर्णा घोष और राम कुमार। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में अगर पद्मश्री की बात करें तो वो भी दो ही प्लेयर्स को मिला है, वो है प्रशांति सिंह और अनीता पालदुरई। ये देखिए, तो ये पूरे अवार्ड्स थे। अब टर्मिनोलॉजी की बात कर लेते हैं कि कौन कौन से टर्म्स इसके अंदर काम में आते हैं। तो देखिए, dribbling, front court, second dribble, two count stop, travelling, pivoting, held ball, jump violation, ये पूरी टर्मिनोलॉजी है। वैसे तो बहुत सारी टर्म्स हैं basketball के अंदर, बहुत सारे ऐसे नाम हैं जो कि आपने पहली बार सुने होंगे, लेकिन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नाम है जो कि शामिल किए गए हैं। ये देखिए, ये पूरे टर्मिनोलॉजी है basketball की। इसमें L cut, V cut, outlet pass, dunk, chin it, steal, charging, on stead, इस तरीके से ये जो यूनिक नाम है ये आपको कई बार एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। तो ये पूरी टर्म्स थी। आई होप आप इसको अच्छे तरीके से समझे होंगे। तो इसी पॉइंट के साथ हमारे टोटल 12 पॉइंट्स कंप्लीट हो गए हैं और हमने basketball को बहुत अच्छे तरीके से समझ लिया है। आई होप आपको सभी पॉइंट्स समझ में आए होंगे। अगर आपके कोई डाउट है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ऐसे ही हम सभी गेम्स के डिटेल में वीडियो देखने वाले हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।